एक बड़ी प्यारी सी कवीता है कहो तो सुना दू भागवजी से उसका कुल लिना देना नहीं है पर किसी कवी ने लिखी है नाम तो मुझे नहीं पता पर दो चार पाँच बार मैंने सुना यह अच्छी है बातों में कुछ बातें चीजों में कुछ चीजें देख नहीं पाओगे 21 वी सदी में डूडते रह जाओगे क्या बच्चों में बच्पन पहली चीजी सत्य लेग दे बच्चों में आज कल बच्पन बचा कहा हूँ बच्चे धर्ती पर बाद में आतें फेश्बुक पर पहले आ जातें पहले उनका अकाउंट बन जाता है फेश्बुक इंस्टाग्राम सब बड़े अटक जातें न फोन में कोई चलाने में तो बच्चे से पूछें बेटा बताना ये कैसे चलेगा बच्चे बच्चे बतातें लो जी ऐसे बच्चों में बच्पन, जवानों में योवन, शीशों में दर्पन, जीवन में सावन, गाउं में अखाडा, शहर में सिंगाडा, टेबल की जगे पाडा, पंजाबे में नाडा, डूडते रह जाओगे, डूडते रह जाओगे आँखों में पानी दादी की कहानी प्यार के दो पल नल नल में जल अमारे उत्तर प्रधे शर्याना में देखो नल सबरे सूप गए पहले लाइन लगी रहती थी अब आपको नल सूखे मिलेंगे जो हाथ से हैंट पंप वाले तो प्यार के दो पल नल नल में जल संतों की वानी कर्ण जैसा दानी घर में महमान मनुश्चता का संबान पड़ोसी की पहचान रसिकों के कान ब्रज में फाग आग में आग तराजू पे बट्टा और लड़कियों का दुपट्टा डूडते रह जाओगे बातों में कुछ बाते चीजों में कुछ चीजें 21 सदी में धूडते रह जाओगे भरत सभाई लक्षमन सा अन्याई चूड़ी भरी कलाई शादी में सहनाई सच में सच्चाई मंच पर कविताई गरीब की खोली आंगन में रंगोली परोपकारी बंदे और अर्थी को कंधे ढूडते रह जाओगे ढूडते रह जाओगे और अगली लाइन तो बड़ी एकदम लगती है सची है गाता हुआ गाउं कैसे गाउं होते थे अभी भी है पर वहाँ भी वो चीज नहीं रही जो गाउं में होती थी गाउं वाले लोग शहर में भागने लगे हैं बहिया वहाँ बढ़िया हमारे बच्चों की पढ़ाई हो गई बविश्य बने गया गाता हुआ गाउं पनघट की छाउं किसानों का हल महनत का फल महमान की आस छाच का गिलास चहकता हुआ पनघट लंबा सा गूंगट लज्जा से थर्थराते होट और पहलवान का लंगोट ढूडते रह जाओगे आपस में प्यार भरा पूरा परिवार कल में आज और द्यान दो कल में आज और संगीत में रियाज सडक किनारे प्याओ संबोधन में ताओ दो रुपे उधार और नेता इमानदार दूडते रह जाओगे बातों में कुछ बातें चीजों में कुछ चीजें 21 पी सदी में दूडते रह जाओगे समय है यह बदल रहा है समय है तो बदलेगा भी कोई लाग कोशिश करे लेकिन कल्यूग आ गया कल्यूग आ गया कल्यूग कहां से आया कल्यूग कहीं बाहर से थोड़ी आता है कल्यूग तो हमारे भीतर से आता है हमारी मानसिक्ता से आता है हमारे विचारों से आता है बडले हैं कि कथा केहने वाले वी बडलेएं कथा सुनने वाले भी बडलें लेकिन अपने मूल को। नहीं चोड़ना इसे अपनी संस्क्रती संस्कारों को नहीं चोड़ना चाहिए वर यह ध्यान ko झाल झाल झाल